हेलो फ्रेंड नीना एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है चलिए सुरू करते हैं आज की क्लास आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ जारखन जीके से महत्वपून प्रश्ण जो जारखन CGL और JPSC PT के जितने भी स्टुडेंट हैं उन सब के लिए काफी लाप नयक होगा चूकि CGL के जो एक्जाम होने वाले हैं या ऐसे भी अनिक जितने भी प्रकार के एक्जाम होते हैं जारखन के जितर में तो उससे आप लोगों को सामानी अध्यान, जारखन सामानी अध्यान, सामानी विज्ञान और computer इन सब से प्रश्न पूछे ही जाते हैं, ये CGL 19 के PT का syllabus मैंने लिया है, और इसके अलावा current affairs से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो current affairs के लिए आप लोग PD पढ़ सकते हैं, महासागर पढ़ सकते हैं, जो कि सामाने current affairs के अच्छी जानकारी देते हैं, और इसके साथ ही उचेसतर क एक्जाम के तैयारी के लिए भी बहुत लाबदायक हैं, और ये मैंने जो एक सूची बनाई है, इससे आप लोगों को देखे, CGL में प्रश्न पूछे जाएंगे, जो भी, जारखन सामाने ग्यान से 30 प्रश्न, सामाने अध्यान के 40 प्रश्न, सामाने विज्ञान के 20 प्र इसके अलावा रिजनिंग से भी प्रश्नाएंगे और मैथ से भी प्रश्नाएंगे, तो रिजनिंग और मैथ आप लोग अपने अलग माध्यम से अपनी तैयारी कर सकते हैं, जो भी आप लोगों के लिए सूटेबूल हो, आप कर सकते हैं, और मेरे चैनल पर मैं इन सभी का एक एक लास कोशिश करूँगी कि वीक में दो-दो दीन करके दूँ तो जैसे जहारखन सामाने अध्यान तो जैसे मैं ये चाह रही थी कि मैंने भी फॉर्म भरा हुआ है इस एक्जाम के लिए तो हर विसे को पढ़ना जरूरी है ऐसा नहीं कि सिर्फ जहारखन पढ़ने से सब कुछ हो जाएगा या फिर केवल विग्यान पढ़ेंगे तो हो जाएगा हम लोगों को हर विसे पर फोकस देना होगा हाँ ये अलग बात है कि कुछ विसे जिसमें अधिक माक्स है उस पर ज्यादा फोकस करना होगा तो मैंने ये सोचा है कि जहारखन सामाने अध्यान जेनरल जो सामाने अध्यान है जी एस पेपर सामाने विग्यान जिससे विस प्रशनाएंगे और कम्प्यूटर तो मेरे पास काफी सारे बुक्स है जो कि इन ही सब एक्जाम से रिलेटेट है मैं काफी टैम से पढ़ भी रही हूँ तो उससे वस्तोनिष्ट प्रकार के प्रशनों को मैं कत्रित करूँगी और हर विसे से आप लोगों को क्लासेस दिया करूँगी जैसे आज की कलास में मैंने जारखन सामाने अध्यान लिया है तो इसमें वैसे ही प्रशन होंगे जो कि अबजेक्टिव के रूप में होंगे प्लस ये प्रेवियस एर में आई हुए प्रशन भी होंगे तो ज्यादा तर SSE में जो एक्जाम होते हैं पिछले यर्स के question को अगर आप देखें तो बहुत सारे प्रशन रिपीट होते हैं तो मैंने डिटेल से भी बहुत सारी classes दी हैं आप लोग उसको भी देख सकते हैं और CGL के लिए ये special CGL और JPSC के जितने भी PTK student हैं इस प्रकार से पढ़ना काफी लाबतायक होगा कॉंसेप्ट के लिए डिटेल की classes आप लोग पढ़ें मैं अलग से वो classes भी continue रखूंगी और इस तरह से बताने से आप लोगों को बहुत अच्छा फायदा होने वाला है तो इसलिए मैंने ये सोचा है कि दो-दो दिन करके मैं जारखन जी के सामाने अध्यान, सामाने विक्यान और कम्प्यूटर के वैसे सभी प्रश्णों को आप लोगों के लिए ले करा हूँ जो अलग अग्जाम में पुछे गए हैं ज्यादा तर जो प्रकार के प्रश्णों ज्यादा पुछे जाते हैं क्योंकि रिपेटेशन काफी होता है तो इसलिए आज की क्लास में बहुत सारे प्रश्णों मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ तो चलिए देखते हैं तो मैं यही बताना चारे थे कि इन चारों विश्यों से प्रश्णों मैं आप लोगों को दूँगे ताकि मेरे द्वारा हर विश्य में आप लोगों को कुछ न कुछ मेटेरियल उपलब्द रहे पढ़ने के लिए तो आप लोगों को लाब मिलेगा आज की क्लास में हम लोग जहारखन जीके से कुछ महतुपूर्ण प्रश्ण देखेंगे जो प्रिवियस यर की सचीवाले के एक्जाम में ही आए हुए हैं जैसे बिर्सा मुंडा का जन्म कब हुआ था 1875 इस्वी में बिर्सा मुंडा और टाना भगत अंदोलन से काफी प्रश्ण पूझे जाते हैं तो इससे रिलेटेड हर एक प्रश्ण आप लोग जैसे भी हो अच्छे से तयार रखें 2011 की जन्गर्ना के अनुसार जहरखन का लिंगा अनुपात है 947 1000 पर 947 टाटा एरन एंड स्टील कंपनी का गठन हुआ था 1907 इस्वी में दामोदर घाटी का उद्गम है छोटा नाकपूर का पठार रामगर्ड कॉंग्रेस अधिवेशन कब हुआ था ये पूछे वे प्रशन है जितने भी प्रशन में आप लोगों को करा रही हूँ ये सभी एक्जाम में पूछे वे प्रशन है और काफी ये जितने भी टॉपिक हैं जिससे रिलेटेट ये प्रशन है उस टॉपिक का ये सब काफी महत्वपून प्रशन है इसलिए ये सब बार-बार पूछा जाता है रामगर्ड कॉंग्रेस अधिवेशन 1940 इस्वी में हुआ था जहारखन की जनजातियों के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए किस वर्स छोटानाकपूर उन्नती समाज का आरम हुआ छोटानाकपूर उन्नती समाज का आरम जनजातियों के जो जहारखन की जनजातिया है उसके सामाजिक आर्थिक विकास के लिए हुआ 1915 इस्वी में जादू गोड़ा किस खनीच के लिए प्रशित है तो यूरेनियम जो जादू गोड़ा में है वो पूरे वर्ल्ड में फेमस है जरिया की खान किस राजी में है तो जरिया में कोईले की खान है और ये जहारखन में है काफी प्रसिद्ध है ये और अभी के समय में बहुत ज़्यादा खतरनाग स्थिति में भी है ताना भगत आंदोलन कब आरंब हुआ 1913 जौदय इस्वी में जारखन में 1895 इस्वी में कौन सा विद्रो हुआ था विर्शा मुंडव विद्रो 1895 इस्वी में हुआ था जारखन के कुल कितने प्रतिशत छेत्र वन छेत्र हैं जारखन की जो भूमी है उसके 29.6 प्रतिशत भाग पर वन है वन अच्छादन का जो प्रतिशत है वो 29.6 प्रतिशत है कौन से भासाओं का समो द्रविड परिवार से संबंधित है तो बहुत सारी भासाएं हैं जारखन के चेतर में जनजातियों की तो उराव और पहाडिया जनजाति की जो भाशा है वो द्रविड परिवार से संबंधित भाशा है चितरकला जो जारखन में एक बहुत ही प्रसिद्य चितरकला है जादो पाटिया इसकी किसकी विशेस्ता है तो संथाल की, संथाल जन जाती की ये प्रसिद्ध चित्रकला है, जादो पाटिया, बहुत बार रिपीट हुआ प्रशन है ये 1989 में महाश्वेता देवी द्वारा रचेत साहते अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत एतिहासिक उपन्यास अरनेर अधिकार इसकार्थ होता है जंगल का अधिकार 1989 ये एक पुस्तक उपन्यास है किसके जीवन पर आधारित है महाश्वेता देवी ने एक उपन्यास लिखा था अरनेर अधिकार और इसे साहते अकादमी पुरस्कार से भी समानित किया गया था ये बिर्सा मुंडा के जीवन पर आधारित उपन्यास है जारखंड के किस जिले में बागों के लिए संगरक्षित वन है तो पलामू में पलामू जिली में बागों के लिए संगरक्षित वन है अगला प्रश्ण है जार्खन में गाउं की संख्या है जार्खन में कितने हैं गाउं कितने हैं 32,620 जार्खन में कितने संसद के सदस्य हैं संसद में दो सदन होते हैं सभी जानते हैं उच्छे सदन निम्ज सदन दूनों सदनों को मिलाकर सदस्य संख्या 20 है जारखन के केश जिले को भारत की अबरख राजधानी को डर्मा को कहा जाता है ये बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है अबरख यहाँ पर और उच्छे क्वालिटी का रूवी अबरख यहीं पर पाया जाता है केंद्रिय इंधन सोद संस्थान की स्थापना 1945 इस्वी में हुई थी ये कहा है काफि परसिद्य सोद संस्थान जो की 1945 इस्वी में ही बना ये धनबाद में जारखन के धनबाद में जारखंड में दूरदर्सन केंद्र कारेरत है तो दूरदर्सन केंद्र जारखंड में कारेरत है एक राची में है एक मेदिनी नगर में है खनेज उत्पादन में जहरकंड का भारत में स्थान है प्रत्थम स्थान है खनेज उत्पादन में जोकि जहरकंड खनेज प्रधान राजे हैं किस स्थान पर पाल सासक महिंद्र पाल के सिलालेख मिले हैं इटखोरी में इटखोरी में महिंद्रपाल के सिला लिख मिले हैं जारखंड में कितनी मध्यम सिचाई परियोजनाई लागू है 886 मध्यम सिचाई परियोजनाई लागू है जारखंड में चोकि जारखंड में भूमी उबडखाबड है सिचाई के माध्यम से ही खेती कर पाना संभव हो पाता है वर्षा का जल संचित नहीं हो पाता इस वज़ा से जारखन के किस जिले में कुवों से सरवाधिक सिचाई की जाती है गुमला में लगभग पूरी की पूरी सिचाई कुवों से ही होती है गुमला के छेत्र में जितने भी खेती है कोवों से सिंजित होती है गांधी जी किसके निमंतरन पर राची आये स्याम क्रेश्न सहाय और 4 जून 1917 ये दोनों महतुपुन है प्रश्न घुमा के भी पूछता है कभी डेट भी पूछा जा सकता है तो 4 जून 1917 को श्याम क्रेश्न सहाय के निमंतरन पर गांधी जी राची आये थे अलाउदिन खिल जी का सेनापती मलिक काफूर जब दक्षिन भारत के विजय के लिए निकला तो वह किस राज्य से होकर गुजरा मद्यकालीन जो जारखंड की स्तिती है उसमें अलाउदिन खिल जी से संबन्दित ये प्रश्न बहुत महतोपूर्ण है कई बार पूछा गया प्रश्न है तो जारखंड से अलाउदिन खिल जब अपना विजय अभियान चला रहा था और दक्षिन भारत के विजय के लिए जब वो निकला था तो वो जारखंड होते हुए उसका जो सेना पदी था मलिक काफूर वो गुजरा था उस वक्त जारखंड के मुखे फसल है चावल या धान भी लिखा हो तो वो सही होगा और यह बहुत मातुपून प्रश्ण है जारखंड राजी के वनस्पती प्रदेश में सामिल है कौन किस प्रकार के वनस्पती प्रदेश है जारखंड के चेतर में उसन कटी बंदिया आंद्र पत जड़वन उसन कटी बंदिया सूसक पत जड़वन इन दोनों प्रकार के वनस्पती प्रदेश पाई जाते हैं जारखन का सबसे गर्म जलकुंड है सूर्यकुंड सूर्यकुंड काफी प्रसिती गर्म जलकुंड है जारखन सरकार को सरवाधिक आय किस से प्राप्त होता है कौन से छेत्र से सरवाधिकाय प्राप्त होती है जहारखन सरकार को वाने जेकर से वाने जेकर के द्वारा सरवाधिकाय प्राप्त होती है बिर्सा मुंडा केंद्रिय कारा कहां इस्ति थे तो राची में राची में ही स्ति थे बिर्सा मुंडा केंद्रिय कारा ये आज के महतुपूर्ण प्रश्ण थे जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई थी जारखन जीके से सम्बंदित और ये CGL और JPSC PT के जितने भी स्टूडेंट है उनके लिए लाबदायक है और CGL मेंस का भी जो सिलेबस है उसमें जारखन जीके और सामानी अध्यन से बहु मेंस में हम लोगों को किसी भी प्रकार की परिशानी ना हूँ और topic wise भी मैं आप लोगों को बताते जाओंगी ऐसा नहीं है कि इस टाइप से ही बताओंगी मैं descriptive टाइप से भी आप लोगों को पढ़ाओंगी और chapter wise भी पढ़ाओंगी इसले आप लोग निश्चिंद रहें मेरा पूरा प्रियास रहेगा कि कोई भी टॉपिक आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझ सकें ताकि कोई भी प्रशन पुछा जाए तो आप लोग बता सकें तो फिर नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं आप लोग अपने सुझाओ अवश्य दें आप बताएं जरूर कि क्लास कैसी लगी आप लोगों को और किसी प्रकार का आप लोगों का प्रशन हो तो वो भी कमेंट के मादे हम से पूछ सकते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें और अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करें धन्यवाद